जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको अंकों का एक जादुई उपाय बताने वाला हूँ। यह उपाय इतना चमत्कारी है कि इस उपाय से आप जो कोई भी कार्य करना चाहेंगे उस कार्य में आपको अत्यंत सफलता मिलेगी। साथ ही साथ जब धन से संबंधित कोई कार्य करते हैं, पैसों से संबंधित कोई कार्य करते हैं, तो यह उपाय आपको सौ गुना लाभ दिलाता है। काफ़ी चमत्कारी उपाय है। ये उपाय अंकों के साथ साथ आपके भाव से भी जुड़ा हुआ है। आप जिस तरह से अपने मन में जैसे आपके भाव आते हैं, कभी कभार आपने देखा होगा कि बैठे बिठाए आप कोई रीज़न नहीं होता, कोई कारण नहीं होता, इसके बावजूद भी आप प्रसन्न हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। कई दफ़े बिना कारण अकारण ही मन दुखी हो जाता है, क्योंकि मन के भीतर कुछ ना कुछ ऐसे भाव चलते रहते हैं जो एकदम से ऊपर सतह पर आ जाते हैं, तब वह दिखाई देते हैं कि आप दुखी हैं या आप प्रसन्न हैं। यह प्रोसेस काफ़ी लंबे समय तक चलता रहता है, जिसकी आपको भनक नहीं लगती है। ये अचेतन मन में चलने वाली क्रिया है। जब सतह पर आती है, सपाटी पर आती है, ऊपर आती है, तब मनुष्य को इसके बारे में मालूम चलता है। तो ऐसा ही एक उपाय आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो आपके अचेतन मन से जुड़ा हुआ है, अंकों से जुड़ा हुआ है और जो आपको अत्यधिक लाभ दिलाने वाला है। तो दोस्तों, संपूर्ण उपाय बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से पहुंचेंगे और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूं आज का वह उपाय कि जिससे आपको सौ गुना लाभ होगा। एक गुना नहीं, दस गुना नहीं, सौ गुना आपको लाभ होगा। काफ़ी चमत्कारी उपाय है। यह उपाय आपको कैसे करना है यह मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आप एक वाइट प्लेन पेपर ले लें, सफ़ेद कोरा कागज़ आप ले लें और इसमें लाल इंक से आपको लिखना है एक, थोड़े छोटे अक्षरों में। उससे थोड़े बड़े अक्षरों में आपको थोड़ी जगह छोड़ करके लिखना है दस, और उसके बाद में थोड़ी सी और जगह छोड़कर उससे भी बड़े अक्षरों में आपको लिखना है सौ। सबसे छोटे अक्षर में आपको एक लिखना है, फिर बीच वाला दस आपको थोड़े बड़े अक्षर में लिखना है और सौ आपको सबसे बड़े अक्षर में लिखना है। इस तरह से आपको लिखना है एक, थोड़ा सा स्पेस छोड़ करके दस और थोड़ा सा स्पेस छोड़ करके सौ। इस तरह से आपको लिखना है।
इसको लिख करके आप अपने पर्स में रखें, अपने जेब में रखें। अब आप क्या करें कि जब भी आप किसी के साथ में पैसों का लेन देन करें, जब भी आप किसी के साथ में पैसों का लेन देन करें तो एक दस सौ, एक दस सौ ऐसा मन ही मन सोचते हुए करें कि आप ये जो कुछ भी व्यापार कर रहे हैं, पैसा ले रहे हैं या पैसा दे रहे हैं, ये आपको सौ गुना होकर के मिलेगा, सौ व्यक्तियों से मिलेगा। जब भी आप किसी को धन दे रहे हैं ये सोचें, जब भी आप किसी को धन, किसी से धन ले रहे हैं तो ये सोचें कि ये सामने वाले व्यक्ति को भी ऐसे ही प्राप्त होगा। सबके कल्याण की भावना करें। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो एक का अंक है वो सूर्य का अंक है और सूर्य व्यक्ति की प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी करता है, मान सम्मान में बढ़ोतरी करता है। तो जब आप किसी को इस तरह से मान सम्मान प्रदान करेंगे, प्रतिष्ठा प्रदान करेंगे, उसकी वैल्यू बढ़ाएंगे, तो ऑटोमेटिकली ऐसा माना जाता है कि जो चीज़ आप लोगों में बांटते हैं वो कई गुना होकर के आपको मिलती है। ये संसार का बहुत ही सामान्य नियम है, अति सामान्य नियम है। तो जब आप लोगों के कल्याण की भावना करते हैं, अति कल्याण की भावना करते हैं, तो ये बहुत अधिक होकर के आपको भी रिटर्न मिलती है। एक तो ये रीजन है कि ये अंकों से जुड़ा हुआ है, सूर्य का अंक है। और दूसरा मैं आपको बता दूं, जो हंड्रेड है, सौ है, इसको पूर्णांक माना गया है, प्रतिशत माना गया है। हम जिस किसी का भी जब भी प्रतिशत निकालते हैं तो सौ के मूल्यांकन पर ही निकालते हैं, तो इसको संपूर्ण अंक माना गया है। तो जब भी आप किसी से पैसा लें तो ऐसी भावना, ऐसा कामना करें कि इसके पास में ये कई गुना होकर के लौटे हैं। और जब भी आप किसी को पैसा दें तो ऐसा सोचें कि ये सौ व्यक्तियों से सौ गुना होकर के मेरे पास में लौटे। अभी जो कागज़ की चिट बनाई है इसको आपको सौ दिनों तक अपने पास में रखना है और दिन में तीन बार इसको आपको रेगुलरली दिन में तीन बार, सुबह स्नान करने के बाद में, दोपहर में बारह बजे के आसपास आपको देखना है और रात्रि को सोते समय, ये तीन समय आपको देखना है और सौ दिन तक लगातार इसको अपने पास में रखना है। सौ दिन में ये नंबर एक्टिवेट हो जाएंगे। कोई भी क्रिया होती है, जैसे मैंने बताया कि आपका जो अचेतन मन है उसमें यदि लगातार कोई भाव आप डालते रहते हैं, डालते रहते हैं, डालते रहते हैं, तो एक दिन वो भाव इतने ठोस हो जाते हैं कि फिर उसको तोड़ना नामुमकिन हो जाता है। तो इसी तरह से लगातार सौ दिनों तक जब आप ये भाव अपने भीतर पैदा करेंगे तो ये जो भावों की तरंग है ये संपूर्ण संसार में आप जिस किसी से भी मिलेंगे वहाँ तक ये फैलेंगे, व्याप्त हो जाएंगे। तो आपकी जो मनसा है वो फलीभूत होगी, आपके अनेका अनेक काम चलने लग जाएंगे, अनेकों लोगों के पास से आपके पास में धन आना प्रारंभ हो जाएगा। सौ दिनों के बाद में ये जो पर्ची है इसको आप किसी बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें, किसी मंदिर में रख दें या किसी पवित्र पेड़ के नीचे रख दें, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।